physics class 12th की ये Part 2 video है, बट उससे पहले Gulshan Maths Study में आपका मोस्ट वेलकम है डियर स्टूडेंट जी। अगर आप पार्ट 1 वीडियो नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के एंड स्क्रीन पे पार्ट 1 वीडियो आएंगे, आप देख लेंगे, तो बने रहें वीडियो एंड तक। तो इस वीडियो में हम ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन सीखेंगे, बट ऑब्जेक्टिव के साथ साथ आपका सब्जेक्टिव भी कवर हो जाएंगे, बिकॉज जिस टाइप का ऑब्जेक्टिव रहेंगे उसी रिलेटेड हम डिस्कस करेंगे। देखिए आपके सामने क्वेश्चन है भाई कि हवा में ई आर का मान होता है। ऑप्शन अभी आप रहने दीजिए, बट पहले आपको जानना है ये ई आर आखिर होता क्या है, क्योंकि बहुत सारे डियर स्टूडेंट जी हैं हमारे पास जिनको नहीं पता ई आर का मतलब क्या होता है। तो इसको हम बता देते हैं। सबसे पहले ये ई आर नहीं है, इसको हम इप्सिलॉन आर पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? इप्सिलॉन आर पढ़ेंगे। बहुत सारे स्टूडेंट जी कहेंगे एप्साइलेंट आर, बट एप्साइलेंट नहीं होते हैं, एप्सिलॉन होते हैं, इप्सिलॉन होते हैं। ओके, चलिए इस पर हम डिस्कस करते हैं। मेरे बात को आप ध्यान से सुनिएगा डियर स्टूडेंट जी। ये इप्सिलॉन आर हमारा, इसका मतलब क्या हुआ? ये हुआ सापेक्षिक परावैद्युतता या आपेक्षिक परावैद्युतता को हम इप्सिलॉन आर कहते हैं, उसी को हम डिनोट करते हैं, आई मीन सूचित करते हैं। सापेक्षिक परावैद्युतता या आपेक्षिक परावैद्युतता को हम एप्सिलॉन आर से सूचित करते हैं, डिनोट करते हैं। अब ये सापेक्षिक परावैद्युतता या आपेक्षिक परावैद्युतता होते क्या है, आखिर ये आया कहाँ से, चलिए एक झलक देख लेते हैं। डियर स्टूडेंट जी, आप भोजन आई मीन खाना कम ही खाइए, लेकिन हंसी खुशी से खाइए। तो मेरा कहने का मतलब ये हुआ कि हम ना ऑब्जेक्टिव आपको कम में सिखाएंगे, 5 गो 6 गो सिखाएंगे इस वीडियो में, लेकिन अच्छे से सिखा देंगे। इससे रिलेटेड जितने भी ऑब्जेक्टिव आए छूट ना पाए एग्जाम में, समझ रहे हैं। जैसे ई आर, ई आर क्या हुआ भैया, तो sorry epsilon R, epsilon R क्या हुआ भैया, तो ये हमारा होता है सापेक्षिक परावैद्युतता या आपेक्षिक परावैद्युतता। अब ये परावैद्युतता होते क्या है, परमिटिविटी होते क्या है, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। परावैद्युतता से एक ना एक ऑब्जेक्टिव एग्जाम में आते हैं, तो आइए हम जान लेते हैं। सबसे पहले आप ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। हम बोल रहे हैं परावैद्युतता का डेफिनेशन बोल रहे हैं, ठीक है। हम उतना लिखना नहीं चाहेंगे, आप चाहे तो अपने नोटबुक में मेरे वॉइस को सुन के लिख सकते हैं। तो परावैद्युतता का हम डेफिनेशन बोलने जा रहे हैं बहुत ही इजी तरीके में कि कोई माध्यम में, मान लो कोई माध्यम है, दो आवेशों के बीच लगने वाला बल निर्भर करता है, उसी को परमिटिविटी कहते हैं। सपोज डेट मान लीजिए कोई माध्यम है, ओके, यहाँ पर कोई माध्यम है, इस पर दो आवेश है, एक यहाँ है एक यहाँ है, मान लेता है पॉजिटिव नेगेटिव जो, तो इसमें जो मतलब इन दोनों आवेशों के बीच जो बल लगेगा, जैसे कूलम्ब्स लॉ में हम बताए थे, इन दो आवेशों के बीच लगने वाला बल जो भी होगा, या तो आकर्षण हो गया विकर्षण होगा, लाइक जो भी बल हो, वो बल निर्भर करेंगे एक दूसरे पर, तो उसे ही कहते हैं परमिटिविटी कहते हैं, आई मीन परावैद्युतता कहते हैं, ठीक है। अब ये परावैद्युतता ना तीन प्रकार के होते हैं, तो कौन कौन, आप ध्यान से सुनिए, हम उतना लिखना नहीं पसंद करेंगे। तीन प्रकार के होते हैं। नंबर ए में है शून्य या निर्बाध परावैद्युतता, नंबर बी में है निरपेक्ष परावैद्युतता, नंबर सी में है सापेक्ष परावैद्युतता।
चलिए डियर स्टूडेंट जी, हम यहाँ पे नोट कर लिया। देखिए पराविद्युतता तीन प्रकार के होते हैं, शून्य बोलिए या निर्वात बोलिए, एक हो गया ये, और एक हो गया निरपेक्ष पराविद्युतता, एक हो गया सापेक्षिक या सापेक्ष या आपेक्षिक पराविद्युतता, ठीक है। अब यही सापेक्षिक या आपेक्षिक पराविद्युतता को हम ई आर से डिनोट करते हैं, बट इसका डेफिनेशन भी जानना जरूरी है भाई। तो इसका डेफिनेशन हम इजी तरीके में बोल रहे हैं, आसानी तरीके से, बहुत ही छोटा बोल रहे हैं, आप नोट कीजिए, ठीक है, सीख जाइएगा कि किसी माध्यम में, देखिए पराविद्युतता का जब भी काम होगा ना, पराविद्युतता का जब भी काम होगा तो माध्यम में ही होगा, ठीक है। तो किसी माध्यम में इनका इनका अनुपात के पराविद्युतता कहते हैं, मतलब सापेक्षिक पराविद्युतता कहते हैं। नहीं समझा, फिर से सुनिए, किसी माध्यम में शून्य पराविद्युतता और निरपेक्ष पराविद्युतता के अनुपात को सापेक्षिक पराविद्युतता कहते हैं। कुल मिला के इनके इनके अनुपात को सापेक्षिक पराविद्युतता कहते हैं। मतलब ये इसको क्या नाम है, शून्य है, चलिए शून्य लिख दीजिए। और इसका क्या नाम है भैया, इसका निरपेक्ष। तो इन दोनों का अनुपात, अनुपात को आप बटे भी बोल सकते हो, निरपेक्ष, ठीक है, या निरपेक्ष होगा ये वाला। इन्हीं को हम कहते हैं सापेक्षिक पराविद्युतता या आपेक्षिक पराविद्युतता। फिर से हम इसका डेफिनेशन बोल रहे हैं, एक बार फिर से रिपीट कर रहे हैं। किसी माध्यम में निरपेक्ष पराविद्युतता शून्य पराविद्युतता के अनुपात को आपेक्षिक या सापेक्षिक पराविद्युतता कहते हैं, या किसी माध्यम में शून्य पराविद्युतता और निरपेक्ष पराविद्युतता के अनुपात को, मतलब इन दोनों के अनुपात को सापेक्षिक पराविद्युतता कहते हैं। इसे ई आर से डिनोट करते हैं या सूचित करते हैं या दर्शाया जाता है। इसका सूत्र होते हैं ई आर बराबर फार्मूला याद रखिएगा, ऑब्जेक्टिव में पूछते हैं कि एप्सिलॉन बटे एप्सिलॉन नोट या नोट एप्सिलॉन आप बोल सकते हैं, ये फार्मूला होता है सापेक्षिक या आपेक्षिक पराविद्युतता हम डिस्कस कर रहे हैं किसी, क्योंकि यही वाला यहाँ पे ऑब्जेक्टिव है ना, ई आर मतलब एप्सिलॉन आर, तो ये याद रखिएगा। और इसका कोई मात्रक उत्रक नहीं होता है, समझ रहे हैं ना, ई आर का मात्रक नहीं होता, इसका मात्रक होता है, इसका भी महत्व होता, होता है, लेकिन ई आर का मात्रक मतलब सापेक्षिक पराविद्युतता का मात्रक नहीं होता है, और पराविद्युतता सबका मात्रक होता है। तो कुल मिला के हवा में, हवा में ई आर का मान क्या होगा, हवा में ई आर का मान होगा वन, आप याद रखिएगा। हवा में एप्सिलॉन आर का मान होता है वन, ठीक है, याद रखिएगा, एग्जाम में पूछे जाते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, option number C right. Electric flux का ऐसा मात्रक क्या होते हैं, अब ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इलेक्ट्रिक फ्लक्स को आप कभी भी इग्नोर नहीं कीजिएगा, ठीक है, एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है भैया, मोस्ट इंपॉर्टेंट है इलेक्ट्रिक फ्लक्स, मोस्ट इंपॉर्टेंट, हम फिर से रिपीट किया। तो ऑप्शन अभी आप रहने दीजिए, यहाँ पे पूछ रहा है एसआई मात्रक, तो हम बता देते हैं इलेक्ट्रिक फ्लक्स का ऐसा मात्रक होता, होता है V M, I mean volt meter होता है। क्या होता है डियर स्टूडेंट जी, वोल्ट मीटर। अब इसको यहाँ पे हम नहीं समझाएंगे बिकॉज इस पर हम एक स्पेशल वीडियो बना दिए हैं, आप देख लीजिएगा। इलेक्ट्रिक फ्लक्स होते क्या है, इसका ऐसा मात्रक या कौन सी राशि है, अदिश है या फिर सदिश है, इसका सूत्र क्या होता है, मतलब सब कुछ इसी वीडियो में बता दिए हैं। ये तीन चार मिनट की वीडियो है, आप देख लीजिएगा, ठीक है। इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। फिर से हम रिपीट करना चाहते हैं कि इग्नोर नहीं कीजिएगा आप इलेक्ट्रिक फ्लक्स को, मोस्ट इंपॉर्टेंट है।
अगला क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट जी, किसी माध्यम में आपेक्षिक परावैद्युतता, आई मीन आपेक्षिक परावैद्युतता या सापेक्षिक परावैद्युतता, इसको हम डिनोट करते हैं, सूचित करते हैं एप्सिलॉन आर से होती है। अभी अभी हमने आपको बताया कि एप्सिलॉन आर का फार्मूला क्या होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, परावैद्युतता से एक न एक ऑब्जेक्टिव रहेंगे एग्जाम में। अभी हम आपको बताएं कि सापेक्षिक या निरपेक्षिक परावैद्युतता को एप्सिलॉन आर से डिनोट करते हैं, इतना बड़ा फार्मूला होता है एप्सिलॉन बटे नॉट एप्सिलॉन, ये फार्मूला होता है, अभी अभी हमने बताया आपको, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो गया डियर स्टूडेंट जी, ऑप्शन नंबर ए हो गया करेक्ट। तो बताइए डियर स्टूडेंट जी, क्या ऐसे सब क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे तो आप नहीं बना पाएंगे? आराम से बना पाएंगे, ठीक है। तो परावैद्युतता रिलेटेड जितने भी ऑब्जेक्टिव रहेंगे आप कवर कर लीजिएगा, नहीं तो हम करा देंगे, आप मेरे साथ ही बने रहिए। हाँ, कहीं जाने की जरूरत नहीं है भाई, आप सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन करके अपने भाई से दोस्ती करके बने रहिए, हम सब कुछ कवर करवा देंगे आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट जी, one by four pi naught epsilon का मान क्या होता है? तो ऑप्शन आप ध्यान से देखिए, पहले ऑप्शन ध्यान से देखिए, और आप ये भी देख रहे हैं कि इतना और इतना और इतना और इतना सेम टू सेम है यार, है ना। देखो इतना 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 सेम टू सेम है, देख रहे हैं ना। डिफरेंट कहाँ पे, यहीं पे देखिए, खाली यहाँ पे सब डिफरेंट है। तो हम आपको फिलहाल बता देते हैं कि one by four pi naught epsilon का मान जो होता है वो ये होता है नौ गुना ten to the power nine plus nine होता है, आप याद रखिएगा। और इस पर एक वीडियो बना दिए हैं, ये वाला आप वीडियो देख लीजिएगा, कूलम्स लॉ, जो कि एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है भाई, पांच अंक में पूछे जाएंगे, ठीक है। कूलम्स लॉ पांच अंक में पूछे जाएंगे आपके एग्जाम में, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप सीख लीजिए, इससे बहुत सारे ऑब्जेक्टिव भी बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट जी, देखिए हम आपको बताएं ना कि परावैद्युतता से बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, तो परावैद्युतता का मात्रक क्या होता है, लीजिए अब परावैद्युतता परमिटिविटी का ऐसा ही मात्रक पूछ दिया है, तो ऑप्शन भी आप रहने दीजिए फिलहाल, वैसे इसका हम ऑप्शन बता देते हैं, ऑप्शन नंबर बी होगा, एफ एम इनवर्स होगा। लुक है डियर स्टूडेंट जी, आप नोट में यहाँ पे ध्यान दीजिए कि परावैद्युतता का ऐसा मात्रक दोनों दो को होता है, एक होता है सी टू मतलब C square N inverse M minus two I M inverse two, ठीक है, या एफ एम इनवर्स, ये दोनों होता है, आप याद रखिए। बट आप, आपके ऑप्शन में ये वाला है, ऑप्शन नंबर बी है एफ एम इनवर्स, ओके। और बीमा की बात करें, बीमा ये दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बीमा ये वाला है, एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। लुक है डियर स्टूडेंट जी, मेरी बातों को आप ध्यान से सुनिए पहले, ठीक है, सुनिए ध्यान से। यहाँ पे आपके स्क्रीन पे ये, ये वीडियो कौन सा है पता है, ये वीडियो Part 2 है, 12th physics का ये Part 2 वीडियो है न्यू बैच का। और यहाँ पर आपके सामने पार्ट 1 वीडियो आ रहे हैं, अगर आप नहीं देखें तो इसको क्लिक कीजिए। और यहाँ पे पार्ट 3 वीडियो आ रहे हैं, अगर आप नहीं देखें तो इसको क्लिक कीजिए। और यहाँ पर आ रहे हैं विद्युत flux, I mean electric flux, जो अभी अभी हमने आपको ऑब्जेक्टिव में डिस्कस किया, अगर आप नहीं देखे हैं, डिस्क्रिप्शन में नहीं गए थे तो इस वीडियो को क्लिक कीजिए। और यहाँ पे आ रहे हैं कूलम्ब का नियम, मतलब कूलम्ब्स लॉ, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है 5 अंक के लिए। अगर आपके सामने 4 वीडियो हम रखती हैं, डिपेंड आप पर, आप किसी एक को क्लिक कीजिए और बारी बारी से सभी को देख लीजिए, हम आपको यही रिकमेंड करेंगे। और अभी तक अपने भाई से दोस्ती नहीं किए तो यार क्या किया यार, क्या किया, कल करे सो आज, आज करे सो अभी, कर लीजिए यार, कर लीजिए, भाई से दोस्ती कर लीजिए।